हेलो दोस्तों, आज की कहानी भाई बहनों में झगड़े की है। मेरे प्यारे मित्रों, कहानी को अंत तक सुनिए और अंत में चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। घर में बच्चे हों और उनमें आपस में लड़ाई झगड़ा ना हो, यह तो लगभग असंभव सी बात है और झगड़ों के लिए कोई खास मुद्दा होना भी जरूरी नहीं है। भाई बहनों में अगर ज्यादा अंतराल हो तब तो दिन भर धमाचौकड़ी मची ही रहती है और अगर उनमें उम्र का चार पाँच साल का अंतर हो तो भी झगड़े हो ही जाते हैं। आमतौर पर ऐसे झगड़े कुछ ही देर में अपने आप शांत भी हो जाते हैं, लेकिन कभी-कभी यह गंभीर मोड़ भी ले लेते हैं और कभी-कभी यह इतने स्थायी हो जाते हैं कि इनका असर ताउम्र रहता है। जैसा हमने पहले कहा, झगड़ों के पीछे कोई बहुत बड़ा कारण नहीं होता। बच्चे खेल रहे हैं, अब छोटे भाई या बहन को चोट लग गई और उसे लगा कि बड़े की इसमें गलती है, तो झगड़ा शुरू। एक ने होमवर्क जल्दी कर लिया और दूसरा नहीं कर पाया। पहले ने चिढ़ा दिया, देख तू तो फिसड्डी है, मैंने कितनी जल्दी सब कर डाला। दूसरे ने चिढ़कर उसकी कॉपी फाड़ दी, बस झगड़ा शुरू। किसी ने कहा, देख गुड्डू मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। दूसरा बोला, नहीं, वह मेरा पक्का दोस्त है। बहस हुई और झगड़ा शुरू। एक ने फ्रिज से निकालकर चुपचाप मिठाई खा ली, दूसरे ने देख लिया और माँ से जाकर चुगली कर दी। जाहिर है कि माँ डांटेगी, बस झगड़ा शुरू। अगर दोनों बराबर के होते हैं तो मारकुटाई, छीना झपटी और शर्ट फटने तक नौबत आ जाती है। और अगर एक बड़ा और दूसरा उससे चार पाँच साल छोटा होता है तो बड़ा पिटाई कर देता है और छोटा रो रो कर चिल्ला चिल्ला कर घर सर पर उठा लेता है। आमतौर पर हर घर में, हर भाई बहन में ऐसे मामूली झगड़े होते ही हैं और यह सिवा थोड़ी देर के लिए घर में चीख चिल्लाहट वाला वातावरण क्रिएट करने के, थोड़ा समय खराब करने के और कभी-कभी माँ-बाप को परेशान करने के अलावा कोई बड़ी समस्या खड़ी नहीं करते। कुछ समय बीतते न बीतते यह अपने आप शांत हो जाते हैं और बच्चे भी जल्दी ही सब कुछ भूलकर फिर अपने रूटीन में लग जाते हैं। यह झगड़े बच्चे की ग्रोथ में, उसके व्यक्तित्व के विकास में तब बाधक बनते हैं जब माँ-बाप अपनी भूमिका ठीक से नहीं निभा पाते। उदाहरण के लिए छह सात साल के राजू की माँ जब प्रेग्नेंट हुई तो राजू बहुत खुश हुआ कि उसके घर भाई या बहन आने वाला है और उसे खेलने को एक और साथी मिल जाएगा। लेकिन पप्पू के आते ही माँ का सारा ध्यान पप्पू पर केंद्रित हो गया। राजू की न केवल माँ के पास सोने की जगह छिन गई, बल्कि पप्पू को खिलाने की जिम्मेदारी भी उसी पर आ पड़ी।
पप्पू के तीन चार साल होते ना होते दोनों के झगड़े शुरू हो गए और यह झगड़े राजू जानबूझकर करता था। माँ स्वाभाविक रूप से पप्पू का ही पक्ष लेती। इससे राजू के मन में पप्पू के प्रति ऐसा कॉम्प्लेक्स पैदा हो गया और वह अपने आप को उपेक्षित महसूस करने लगा। पढ़ाई से उसका मन उचट गया और उसके व्यवहार में भी उद्दंडता आ गई। अगर माँ पप्पू का बेजा पक्ष न लेती और राजू को समझाती कि राजू बड़ा है, साथ ही उसे भी पप्पू के समान दुलराती तो राजू को आसानी से समझ में आ जाता। बहुत ही जरूरी है कि किसी का भी पक्ष न लिया जाए। भाई बहनों में अगर झगड़ा हो तो माँ बाप के लिए यह बड़ा आवश्यक है कि वह किसी एक का पक्ष न लें। झगड़े का कारण जानकर यथासंभव जिसकी गलती हो उसे सामान्य सा दंड देकर और दूसरे को समझाकर अगर इसका निवारण कर दिया जाए तो यह सही सिद्ध होता है। इसमें खास बात यह है कि बच्चे को पब्लिकली डांटना या मारना और दूसरों के सामने अपमानित करना बच्चे के अंदर चिढ़ पैदा कर देता है और उसे ढीठ भी बना देता है। दो चार बार अगर पब्लिकली उसे डांटा गया या सजा दी गई तो वह इतना ढीठ हो जाता है कि मार लेंगे और क्या करेंगे जैसी सोच उसमें पैदा हो जाती है और यह उसकी ग्रोथ को प्रभावित करती ही है। दोस्तों, कहानी को पूरा सुनने के लिए दिल से धन्यवाद। ऐसी और रोचक कहानियों के लिए Royal_Sandeep चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।